95 रुपए तक की कीमत तक बिना सब्सिडी के सिलेंडर खरीदना होगा। अप्रैल 2020 में केंद्र सरकार ने चुपके से एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमतों में 100 रुपए का इजाफा करके बेसिक कीमतें फिक्स कर दी हैं और गरीब के खाते में एलपीजी की सब्सिडी आनी बंद हो गई है, जिससे गरीब काफी ज्यादा परेशान है।
Meerut की मलिन आबादी वाले इस इलाके के लोग छोटा मोटा काम करके या फिर मजदूरी से अपना गुजारा करते हैं। यहाँ की सीमा का परिवार भी ठेले पर सब्जी बेचकर अपना गुजारा करता है। लॉकडाउन में परिवार की आर्थिक स्थिति गड़बड़ हो गई और रही सही कसर एलपीजी की कीमतों ने पूरी कर दी। गैस सिलेंडर 610 रुपए का मिल रहा है और सब्सिडी भी मिलनी बंद हो गई।
महंगाई तो है ही, देखिए ठेला लगाते हैं, रोज़गार है नहीं, ठेले खड़े हैं। हमारा हस्बैंड भी लगाता है, बच्चे भी करते हैं यही काम। रोज़गार है नहीं, सब्सिडी भी बंद कर दी है, सब्सिडी भी नहीं आती है। बस घर की जैसे भी है गुजारा चल रहा है, बच्चे कर रहे हैं, सुबह से शाम तक धक्के खाते रहते।
इसी बस्ती के अमित दिहाड़ी मजदूर हैं। लॉकडाउन में फैक्ट्रियां बंद हो जाने की वजह से अब घर चलाना मुश्किल हो गया है। उस पर एलपीजी गैस सिलेंडर पर मिलने वाली सब्सिडी भी बंद हो गई, जिससे गरीबी में परिवार पर और ज्यादा संकट आ गया है।
नहीं, कब से सब्सिडी नहीं आई?
ये 7-8 महीने हो गए कम से कम शायद, जब से नहीं आ रही सब्सिडी।
क्या कहा आपके गैस डीलर ने?
वहाँ से तो कुछ भी नहीं कहा। हमने चेक भी करवाया, बैलेंस भी गए थे बैंक में चेक करने, उन्होंने कहा कि ख़त्म हो गई सब्सिडी, अब आती ही नहीं।
पहले कितनी सब्सिडी आती थी?
पहले उसी हिसाब से आती थी, कभी 40 आ रहे हैं, कभी 100 आ रहे हैं, जैसे बढ़ते थे पैसे उस हिसाब से आती थी।
अब बिल्कुल नहीं आ रही।
अब बिल्कुल नहीं आ रही।
लॉकडाउन होने के बाद सरकार ने एलपीजी गैस सिलेंडर की बेसिक कीमतों में 100 रुपए की बढ़ोतरी की और 592 रुपए गैस सिलेंडर की बेसिक कीमत फिक्स कर दी। इस कीमत में ग्राहक को जेब से जाने वाली 5% जीएसटी भी शामिल है। 2007 में प्रदेश सरकार ने एलपीजी गैस सिलेंडर को टैक्स फ्री कर दिया था, लेकिन जीएसटी आने के बाद इसका बोझ फिर से ग्राहक के कंधों पर पड़ने लगा है।
आलू, प्याज, तेल, चावल और राशन की बढ़ी हुई कीमतों को साथ लेकर चलना गरीब के लिए वैसे ही मुश्किल भरा है, लेकिन अब एलपीजी सब्सिडी के नाम पर मिलने वाले 100-200 रुपये भी गरीब के खाते में नहीं आएंगे। हैरत की बात यह है कि बढ़ी हुई कीमतों का न तो सरकार ने प्रचार प्रसार किया और न ही गरीब को कानों कान खबर होने दी। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, BHARat SAMACHAR, Meerut.
हम सभी जानते हैं कि दिल्ली और